To Chemistry Academy. Students, आज के वीडियो में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। क्वेश्चन में ये पूछा गया है which of the following molecule has highest bond order, इनमें से किस मॉलिक्यूल का बॉन्ड ऑर्डर सबसे ज़्यादा है। तो आज की वीडियो में आपको एक सिंपल सा ट्रिक बताता हूँ कि आपने किस तरह आइडेंटिफाई करना है कि किसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा है। वैल्यूज याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, जस्ट आपने ट्रिक याद रखना है। आपने ज़हन में रखना है कि जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है उसका बॉन्ड ऑर्डर हमेशा सबसे ज़्यादा होता है as compare to neutral, as compare to negative. Positive वाले का बॉन्ड ऑर्डर हमेशा सबसे ज़्यादा होता है। पॉजिटिव के बाद अगर बात की जाए तो इससे पॉजिटिव से कम किसका होगा, न्यूट्रल का होगा, और सबसे कम होता है नेगेटिव वालों का। सिंपल सा ट्रिक है कि सबसे ज़्यादा बॉन्ड ऑर्डर किसका होता है, पॉजिटिव का, उसके बाद होता है न्यूट्रल का, न्यूट्रल के बाद किनका होता है, नेगेटिव वालों का। इसी तरह अगर ओ टू पॉजिटिव की बात की जाए तो इसका बॉन्ड ऑर्डर होता है टू पॉइंट फाइव होता है। इसके बाद कौन आता है, न्यूट्रल, ओ टू आता है तो इसका बॉन्ड ऑर्डर होता है टू। उसके बाद इन दोनों की अगर बात की जाए तो जिस इसके ऊपर माइनस टू है उसके ऊपर माइनस वन है, तो जिसके ऊपर माइनस वन है इसका बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा, यानी कि इसका होता है वन पॉइंट फाइव होता है और इसका होता है वन। तो आप देख सकते हैं कि सिंपल सा ट्रिक है कि आपने ज़हन में रखना है कि पॉजिटिव चार्ज वाला जो आयन होगा उसका बॉन्ड ऑर्डर हमेशा सबसे ज़्यादा होगा। तो क्वेश्चन में ये पूछा गया कि Highest Bond Order किसका है, तो इसके लिए इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन करेक्ट है। तो जो आज की वीडियो थी, उम्मीद है सारे बच्चों को वीडियो अच्छी लगी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें। अल्लाह हाफिज़।